हेलो दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने चैनल उपचानुसके में हम चैनल उपचानुसके में रोज एक लेटिस टूडियो अब्रेट करते हैं यदि आप हमसे जूड़ना चाहते हैं तो सबसे पहरे आप हमारे चैनल उपचान उसके को सब्सक्राइब कर लें जिससे आप डेली एक नई वीडियो देख सकेंगे सन्बर्ण की समस्या को दूर करने के आसाल गरीलो उपाई सन्बर्ण एक आम समस्या है जब हम तेज धूप में घर से बाहर निकलते हैं सन्बर्ण से चुटकारा पाने के लिए गर्मियों में सकीन की देख भाल करना काफी जरूरी हो जाता है क्योंकि सन्बर्ण की कारण सकीन बहुत ही डल दिखाई देने लगती है आज हम आपको कुछ ऐसे घरीलो उपाई बताने जा रहे हैं जिससे आप सन्बर्ण की समस्या से राहत पा सकते हैं सन्बर्ण से आखों की देख भाल अब इस पेस्च को काले घरो पर 20-25 मिनट तक लगाए रखें और 20 मिनट बाद आखों को ताजे और साप पानी से धूले सन्बर्ण से सकीन की देख भाल ओली सकीन वाले लोगों पर सन्बर्ण की समस्या अधिक रहती है सन्बर्ण की कारण सकीन पर पिंपल्स जूरियां अधिक नजर आती हैं आप खीरे के प्योग से भी बहुत जल्द ही सन्बर्ण की समस्या से रहत पास सकते हैं इसके लिए सबसे पहले खीरे को फ्रीजर में 20-25 मिनट तक ठंडा होनी के लिए रख दे अब इसकी बारी स्लाइस काट कर अपनी स्कीन पर हलके हाथों से रगणे और इन स्लाइस को 10 मिनट तक अपने चहरे पर लगा रहने दे और बाद में ठंडे पानी से चहरा धोले चार से पांस दिन लगातर करने मात्र से ही सन्बन के समस्य से शुटकारा मिलता है और इसकीन में गलो आता है इसके अलावा आप अपने चहरे का नैचुरल निखार बनाए रखने के लिए पुदेनी की पत्तियों के रस वे गुलाब जल का प्योग भी कर सकते हैं इसके लिए सबसे पहले कुदेनी की पत्तियों के रस में बराबर मात्रव में गुलाब जल मिलाकर अपने स्कीन पर 15 से 20 मिनट तक लगाए रखें वे 20 मिनट बाद स्कीन को ठंडे पानी से धूलें नियमित रूप से ऐसा करने पर इसके इंसे काले दाग धब्बे पैकालापन दूर हो जाता है फ्रेंड्स अगर आपको यह सबी बाते पसंद आई हूँ तो आप हमारे चैनल उपचान उसके को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें